और AIIMS के डॉक्टरों ने पहली बार एक ऐसी बीमारी का सफल ऑपरेशन किया है जिसमें इंसान के जबड़े नहीं खुलने की वजह से ना तो वो बोल पाता है ना ही कुछ खा पी सकता है।
और दस बारह साल से हमको तकलीफ है और खाने में नहीं बनता है, बहुत दिक्कत होता है खाने में। और खाते हैं तो एक मुट्ठी खाते हैं, आधा घंटा में खाते हैं, कुछ कुछ खाते हैं।
मुंह खोल, मुंह मुंह इससे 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 ज़्यादा मुंह नहीं खुलता है।
मुँह जी नहीं सर, इससे ज़्यादा मुँह नहीं खुलता है।
दांत पर दांत जमे हुए और मुंह है कि खुलता ही नहीं। बीमारी का नाम है जॉ जॉइंट ankylosis, जिसमें आप ना तो कायदे से बोल पाते हैं और रही बात खाने की तो निवाले की जगह खाने को दांतों के बीचों की दरारों से अंदर डालना होता है। लेकिन AIIMS के डॉक्टरों ने इस बेहद तकलीफदेह बीमारी का इलाज भी ढूंढ लिया है। Hathras का उन्नीस साल का शिवम ऑपरेशन के बाद बोलने लगा है और आठ साल बाद आराम से खाता है।
डॉक्टर साहब मेरे गुरुजी हैं, भगवान समान है मेरे लिए तो डॉक्टर साहब। ज़िंदगी बदल दी मेरी, नया जीवन मिला है, ऐसा कुछ कह सकते हो।
शिवम जैसे करीब एक सौ पचास मरीज ऑपरेशन के लिए अब भी AIIMS में अपनी बारी के इंतजार में हैं, जिसकी वजह आमतौर पर चेहरे पर लगी कोई चोट या कान में हुआ कोई infection होती है।
Temporomandibular joint. This has been used in the past in the western western population.
विदेशों में अब तक करीब साढ़े चार सौ ऑपरेशन किए जा चुके हैं, लेकिन भारत के लिए ये पहला मामला है।
तीन घंटे करीब एक जॉइंट पे लगे। दोनों जॉइंट एक एक हमने एक एक जॉइंट एक एक हफ्ते के बीच में किया। अब तो हम शायद दोनों जॉइंट इकट्ठे ही कर देंगे, लेकिन पहली बार करने के लिए हमने एक, एक जॉइंट पहली बार किया, फिर दूसरी जॉइंट किया और तीन घंटे एक जॉइंट पे लगे करीब।
डॉक्टरों की अलग सोच और शोध ने सिर्फ सूरत ही नहीं बदली, बल्कि मर्ज से जुड़ी सारी समस्याएं भी खत्म कर दी। काबिल डॉक्टर और टेक्नोलॉजी के दम पर कामयाबी की नई छलांग है। फिलहाल फ़ायदा एक को मिला है, लेकिन कोशिश इन जैसे कईयों की राह आसान करने की है। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन तुलसी के साथ परिमल कुमार, N D T V India.